हालो एभरीवान दिस बिंधेश्वरी वारे आज का हमारा टॉपिक है कल्टिवेशन प्रैक्टिशेस ऑफ राइस तो राइस के कल्टिवेशन में हमने फर्स पार्ट में देखा राइस के इंट्रोडक्शन को डिस्टिटिवूशन को and नर्सरी बैट प्रिप्रेशन को लिकेट है जो right bad methods, drive bad methods and taponic methods को हमने देखा था इसमें हम देखेंगे कि taponic methods क्या होता है, यह जो methods होता है फिल्मेंपिन्स में प्रचली्थ है और इंडिया में आंद्र प्रदेस में अपना ही जादे taponic methods में planned को बिना soil के उगाते हैं और इसमें जो जनरली जो है जो सिड्लिंग होता है वो सोईंग के 12-14 डेस में जो है ट्रांस्प्रांटिंग के लाइग हो जाता है एंड इसके लिए जो है जो एरिया होती है वो वन मीटर इस्वाइर एरिया जो है सफीसियंट होता है इसमें जो है जो बेस्ट बायो फटिलाइजर होता है वो राइस के लिए वो एजोला होता है बेस्ट बायो फटिलाइजर कि एंडर नेस्ट हम देखते हैं मेन्योरेंड फटिलाइजर को सो राइस के लिए जो है एफ आई एम या कंपोस्ट जो है 10-15 जो है टन पर हेक्टियर की दर से डालेंगे और नाइटोजन जो होता है वो जो देंगे हम वो 100-150 केजी पर हेक्टियर की दर से एंड फासपूरस जो देते हैं वो 50-60 केजी पर हेक्टियर होती है और पोटास जो होता है 40-50 केजी पर हेक्टियर की दर से जो है पोटास जो है वो रिकर्मेंटेस डोज है एंड जिंक सलफेट जेते हैं 25 केजी पर हेक्ट कि दर से एंड ग्रिन मेन्योरिंग क्रॉप्स का यूज करेंगे जैसे सनाई धैचा एंड मून एंड ऊड़्द का कि एंड नेस्ट हम देखते हैं राइस क्रॉपिंग इसकीम स्वारी राइस के क्रॉपिंग सीजन्स को सो जो है तीन विंटर में जो है जो कि रवी है उसको आमन राइस बोला जाता है इसको जुन तो जुलाई में इसकी सोइंग की जाती है जो की स्प्रिंग सिजन में लेते हैं उसको सोईनम नेम नॉपर तो दिसंबर में इसको लगाया जाता है यह सोईन remembering डेखते हैं मैथटिवेशं कालों नहीं अग्रां के ब्राड कसों ड़ोड जाने हैं तक गालगों के इस बिद्दाइस मैथटिवेशन के बादों किसां के इंप्राफ जाता है किसान बॉक्क शुरा स्बिक्दीद शाषा ba मिलने — लिए ब्लिछ ब्लिटियों वम्हाइं करें है राद से पीछे या सिद्ल की सहायता से हम इसमें करता है हैं अल्त काने कान सोगहों परक्रमील है ज़ो गट्स कि या सिद्लिंग अगन ट्रास्टान्ट काल निद्ध शर्मट अपहुत है ज़ित त्रान्स्जटार्ष और प ermुटि ट्रान्स्टान्टिंग को के थ्रू जो है सोइंग की जाती है या सिड्लिंग को ट्रांस्प्रांट किया जाता है इसके लिए जो है में फिल्ड में जो है सोइंग करने से पहले जो है सिड्लिंग त्यार किया जाता है जिसके लिए नर्सरी बैड प्रिप्रेड किया जाता है एंड जो है 4-5 weeks जो है पहले से transplanting के nursery bed preparation किया जाता है फिर उसके बाद से भी जो है highest yield भी की प्राप्ती होती है एंड नेस्ट हम देखते है जापानिस मेथड यह जो मेथड जो होता है वह हाई इल्डिंग वराइटी के लिए जो है यूज किया जाता है इसमें जो है अग्स से स्चन डेखते होतर अग्सिफड तयार करके जो है उसके बाद को टांस्प्रान किया जाता है में फिल्ड में रैस कॉल्टिवेशन 1 जो है यूज किया जाता है इसके लिए जो है वीडिंग एंड जो है फटिलाइजर हैवी मात्रशला में जो हैTake किया जाता है जिससे जो है है एवी डोस जो है फटिलाइजर कर दिया जाता है जिससे वेरी हाई इल्ड जो है प्राप्त होता है ए्ट नेस्ट हम देखते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ राइज इसके लिए जो है राइस की जो है उराइजा की 24 स्पीसिस है जिसमें से जो है दो ही स्पीसिस कल्टिवर है फर्स्ट हम देखते हैं उराइजा सटाइवा यह जो है डिपलॉइड होता है जिसका क्रोमोजूम नंबर जो होता है 2N 24 इसकी जो है 3 जो है सब इस्पीसिस है जिसमें पहला जो होता है इंडिका भारत में उगाई जाने वाली जो है राइस की इंडिका सब इस्पीसिस से रिलेटेट है यह सब इस्पीसिस मैन्यूर एंड फटिलाइजर के प्रति जो है इरिस्पॉंसिव होते हैं एंडनेस जो होत संबंतित प्रजाती जो होती है जपान में पैदा की जाती है या जब सब इस्पीसिस जो है सब ट्रॉपिकल्स रीजन्स या जो हॉट एरियास में गई जाती है इसमें बीज गोल या जो है रॉंड सेप में यूथ होते हैं डांट जो होते हैं जवा हनिका इसे सबेसिस मुख्यता इंडोनेजिया में पाई जाती हैं इसे लगू धनेवी करते हैं या धन की वाइल्ड इस्पिसिस होती है यह जंगली प्रजाती होती यह जो प्रजाती जो होती है वह वेस्ट अप्रिका में जो है उगाई जाती है एंड नेस्ट हम देखते हैं सीड रेट सो ब्रॉड कास्टिंग मेथड से यह दी सोइंग करते है तो उसके लिए जो हंड्रेट केजी सीड रेट पर हेक्टियर की रिक्वाइड होती है एंड डिलिंग मेथड से 60 केजी पर हेक्टियर एंड हाइब्रिट राइस है तो उसके लिए 15 केजी पर हेक्टियर सीड की रिक्वाइड होती है डैपोंग मेथड में 3-4 केजी जो है मीटर स्वाइर जो है प्रती मीटर स्वाइर जो है सीड की रिक्वाइड होती है 30 to 40 meter square area upon per hectare की दर से and spacing जो रखते हैं वो 20 into 10 cm meter जो spacing रखी जाती है and next हम देखते हैं seed rate and next हम देखते हैं seed rate so जो है पेडी के जो seed होता है उसको treat करने के लिए जो है agro sun at the rate 100 grams per 50 kg of seed के हिसाब से use करेंगे जो की seed born disease के लिए जो है अच्छा होता है so seed treatment करके जो है seed की sowing करेंगे and next हम देखते है climates को so इसके लिए hot and humid climate जो है rice के cultivation के लिए suitable माना जाता है जिसका involved rainfall जो है 140 जो है 140 जो है rice cultivation के लिए and soil को देखते है so soil जो clay loam soil जो है suitable होता है and pH जो value होनी चाहिए वो जो है 4.5 to 8 pH वाली जो soil होती है वो rice की cultivation के लिए अच्छा माना जाता है and acetic soil जो है are good for rice cultivation मतलब rice की cultivation के लिए acetic soil को भी जो है बहतर माना गया है and next हम देखते हैं irrigation management को so rice के cultivation यह rice का water requirement होता है वो 9 900 से 2500 mm होता है so critical stage जो होती है so पहला critical stage जो है panical initiation stage and second जो होता है pre flowering stage and third जो होता है flowering time and fourth जो होता है grain formation के time and fifth जो होता है booting stage में इन stage में जो है rice की crop को जो है irrigation कर देनी चाहिए अब next हम देखते है wheat control को so wheat यदि राइस के cultivation करने में wheat problem हा जाते हैं तो उसके लिए उससे जो है yield जो है वो 20 to 40% जो है reduce हो जाती है तो most जो common wheat है जो rice के cultivation में problems create करते हैं जिसे की kynocola, kolonum and echinocola, kruz gallis and cypress species cypress deformis यह सारे जो है etc यह सारे जो wheat हैं जो की rice cultivation में problem creates करते हैं इसके control के लिए हम wheat के control के लिए wheat को remove करेंगे 20 days after transplanting and second जो है वो 50 to 60 days after transplanting के जो है wheat को जो है remove करेंगे removed करेंगे and next हर्विसाइट के तुरू हर्विसाइट के यूज करके जो है wheat को control करेंगे सो उसके लिए जो है butachlor 50 ai at the rate 1.5 kg per hectare की दर से जो है use करेंगे 5 to 6 days of transplanting के within 5 to 6 days of transplanting के एंड थिवो बैंकार्प का 30 ai at the rate 1.5 kg per hectare की दर से यूज करेंगे within 5 to 6 days of transplanting के and pendimethylene 30 ai 1 kg per hectare की दर से इस्प्रे करेंगे within 1 to 2 days of direct seeding of paddy इस प्रकार से जो है इन दिये गए herbicide का use करके हम use करेंगे weeds को control करेंगे and next हम देखते है CRI methods को जिसका full form होता है system of rice in density notification यह जो डबलब है यह जो मेड़ा गास्कर में जो है इसको डबलब किया गया था father henry d lonelli के द्वारा जो है इसको डबलब किया गया था 1983 1980 में and and जो है हमारे हां जो है इंडिया में जो है 2002 से 2003 में जो है फार्मस फार्मस जो है एक्सपेरिमेंट जो है स्टार्ट हुआ हमारे इंडिया में यह जो है system of rice intensification जो है प्रती यूनिट एरिया में कम से कम लागत में production प्राक्ट कर करने के लिए जो मेड़ा गास्कर में father henry d lonelli ने इसके जो है कुछ प्रिंसिपल्स है जैसे कि इसमें जो है एक टू टेन डेस के जो नर्सरी में जो तयार पौधे रहते हैं उसको transplant किया जाता है एंड जो second जो होता है वह spacing लिया जाता है वह 25 into 25 centimeter 25 centimeter row to row और 25 centimeter plan to plan जो है spacing इसमें रखा जाता है एंड जो है वीडिंग किया जाता है वीडर से कोनो वीडर के तुरू जो है वीडिंग किया जाता है and the use of organism and use किया जाता है organics का and next हम देखते हैं इसके कुछ advantages है इसमें 30-40% irrigation water का saving हो जाता है and 85% seed की saving होती है and saving of chemicals inputs and जो chemicals inputs होते हैं उनकी saving होती है and healthy होता है यह organic farming practices इसके द्वारा हम जो है करते हैं जो की healthy होता है better and high yield with low inputs मतलब कम लागत में जो है अधीक और जो है अच्छा yield प्राप्त हो जाता है crop duration जो है reduce होता है 7-10 days and next हम देखते हैं disease of rice को so first जो disease होता है blast देखते हैं जो जिसका पैथोदन जो होता है वो पैरी कुलेरिया जो औरेजी है जो की fungus है यह पैरी कुलेरिया जो औरेजी होता है यह हावा के द्वारा जो है airborne disease होता है यह जो है rotten neck जो है symptoms दिखाई देने लगता है इसमें इसके disease के control के लिए इसके control के लिए spray करेंगे 0.1% जो है इनो सान 50 EC या इसप्रे बावस्टीन and 10 kg seat with 5 g ग्राम इमीर सन 1 g ग्राम स्टेप्टो साइक्लीन in 10 लीटर अप वाटर for 24 hours बिफोर सोई and next हम देखते है ब्राउन स्पॉट ब्राउन स्पॉट जो है and next हम देखते है ब्राउनी स्पॉट ब्राउनी स्पॉट जो है जिसका ब्राउनी स्पॉट जो है जिसके लीप्स में जो है सर्कुलर अकार के जो है डार्क ब्राउन कलर की स्पॉट बन जाते हैं and इसके कंट्रोल के लिए देखेंगे 3-2-4 इस्प्रे करेंगे 0.2% जीनेव या मैंकोजेव 75WP का इसमें जो है जो राइस के ग्रेन होते है उसमें लाइफ उटने के समान हो जाता है वो इसके कंट्रोल के लिए इस्प्रे करेंगे 0.2% कॉपर ऑक्सिकलोराइट का 50% पैनिकल इमिर्जेंस में and सीट ब्लाइट को देखते हैं इसके कंट्रोल के लिए जो इस्प्रे करेंगे 1kg कारवेंड़ाजीन पर हेक्टियर इन 1000 लीटर आप वाटर में मिला करके जो है इसको इस्प्रे करेंगे दो हैं इससेट को रिया जिसका की लार्वाण दाफ डामेज हुए आइंड जो स्टेब करता है और इस्प्रकार से कंट्रोल के लिए ऐतपलाई करेंगे कार्बो फ्यूरान एड़रेट 30 kg पर हेक्टियर या पोरेट 10% ग्रैनवल अर्था दानेदार एड़रेट 10 kg पर हेक्टियर की दर से हम जो इसको एपलाई करेंगे एंड नेस्ट जो लगता है गाल माइंड ये जो है सकिंग इंसेक्ट होता है इसके कंट्रोल के लिए इसके कंट्रोल के लिए जो है इसके कंट्रोल के लिए जो हम इस टेमपोरल के लिए जो यूज किये हैं उसी को जो है इसमें भी हम यूज करेंगी इसके कंट्रोल के लिए इंड नेस्ट जो होता है घन्दीबभ गूंड़ी थे ऑच हता है अठाट जो ाइप प्लांड को सब्सक्रांट कूंड़ी कूआ उसके जो है मिल्किंग उसके मिल्क को जूस को सक करके जो है नुकसान पहुचाते हैं इसके कंट्रोल के लिए जो है अप्लाइ करेंगे 1% मिथाइल पैराथियान या 5% मेलाथियान डस्ट का जिरो एड़रेट 20-25 केजी पर हेक्टेर की दर से एंड नेस्ट हम देखते हैं राइस हिस्पा जिसका जो है एड़र्ट जो होता है वो नुपसान पहुचाता है इसके कंट्रोल के लिए जो है फास्पोमिड़ान 85 एसल एड़रेट 0.5 मिली लीटर के यूज करेंगे एंड मोनो कोटो फास 36 एसल सॉरी इसी एड़रेट 1 एमल इन 1 लीटर आप वाटर या डस्ट 2% मिथाईल पैराथियान एड़रेट 20 kg पर एक्टर की दर से यूज करेंगे इसके राइस हिस्पा के कंट्रोल के लिए एंड हार्वेस्टिंग को देखते हैं इसकी जो हार्वेस्टिंग जो होती है यह जो राइस जो होता है 85-90 देस की क्रॉप होती है तो उस कंडिशन में जो है जब इस पीकलेट जो है गोल्डन हो जाए या हाड हो जाए मतलब पूरी पत्तियां जो है सुखने लग जाती है ब्राउन कलर की हो जाती है पूरे प्लांट्स हो है तब इसकी हार्वेस्टिंग कर देनी चाहिए एंड हार्वेस्टिंग जो है 22-26% मॉस्टिंग जब रहता है प्लांट्स में तब इसकी हार्वेस्टिंग कर देनी चाहिए एंड इस्टोरेज के लिए जो है 12-14% मॉस्टिंग हो उस कंडिशन में इस्टोरेज करनी चाहिए एंड इल्ड को देखते हैं तो इल्ड जो है यदि सॉट डियूरेशन वाली जो क्रॉप है तो उस कंडिशन में 45-25% पर हेक्टर इल्ड मिलता है यदि हैवरिट राईस है तो 62-70% पर हेक्टर की दर से इल्ड मिलता है